स्वागत है Deepak Bajaj जी आपका।
बहुत बहुत शुक्रिया।
और ये किताब जब से मार्केट में आई है, ये मुझे इतनी अच्छी लगी, स्पेशली कल की रात की अगर मैं बातचीत करूं, मुझे आपसे मिलना था तो मैंने इसको मैंने आधा पढ़ा हुआ था पहले और आधी मेरी बाकी थी, तो मैंने इसको पढ़ना स्टार्ट किया और रात को दो बजे तक मैं इसको पढ़ता रहा जब तक ये फिनिश नहीं हुई।
जी। यस। अरे वाह। <laughs>
तो इसने कल की मेरी नींद को हराम कर दिया था जब तक ये संपूर्ण नहीं हुई। और अक्सर हम लोगों को देखते हैं कि जब वो नावल पढ़ते हैं तो उसमें इतना इंटरेस्ट उनको आता है कि वो खाना पीना सब कुछ छोड़ देते हैं।
यस.
तो मैंने पहली बार ऐसी कोई किताब देखी है जिसमें ज्ञान के साथ में रस है जो आपको बांधे रखता है। तो सबसे पहले तो मैं एक सीनियर Direct सेलर होने के नाते पूरी इंडस्ट्री की तरफ से आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं, जो रिक्त स्थान था वो आपने पूरा किया।
यस, thank you so much sir, बहुत बहुत शुक्रिया।
और हम जानना चाहेंगे कि ये आइडिया कैसे आपके दिमाग में आया कि एक किताब Direct Selling पे लिखनी चाहिए?
देखिए, ये किताब मार्केट में आई 10 जून 2018, अभी छः महीने पहले। आज हम एक नवंबर एक जनवरी में बैठे हैं और आज से करीब छः सात साल पहले मैं एक ट्रेनिंग प्रोग्राम में शिमला में था।
ओके,
और एक पार्टिसिपेंट आए हमारे उस प्रोग्राम में और वो बोलते हैं कि Network Marketing में ट्रेनिंग इतनी सिंपल और सरल हो कि उसे ना एक पेज में समराइज किया जा सके, कि क्या आप मुझे कोई एक पेज दे सकते हैं, उस एक पेज के ऊपर Network Marketing का सार हो।
अच्छा,
तो मैंने उस दिन अपने, अभी मुझे 11 साल का एक्सपीरियंस है Network Marketing में, तो उस दिन मैंने एक पेज के ऊपर में Network Marketing को उतार दिया कि एक नए डिस्ट्रीब्यूटर को अगर ये एक पेज में दे दूं तो उसे उसके अलावा कुछ और जरूरत ना पड़े, तो उसकी समरी में दे दूं।
ओके, बहुत बढ़िया,
तो आप वो एक पेज मैंने बनाया और कई लोगों को उस पेज के माध्यम से मैंने नए डिस्ट्रीब्यूटर्स को ट्रेन किया। तो धीरे धीरे लोग क्या बोलने लगे सर कि ये जो एक पेज है ना सर, ये Network Marketing का एक ग्रंथ जैसा बन सकता है, तो इस एक पेज को आप थोड़ा एक्सप्लेन करके लिख दीजिए, ये तो एक किताब का टेबल ऑफ कंटेंट जो पहला पेज है ना वो बन गया।
ओके,
तो वो छह साल पहले जो एक ट्रेनिंग प्रोग्राम में किसी पार्टिसिपेंट के प्रोत्साहन से Network Marketing को एक पेज में समराइज करने का प्रयास था, बाद में वही इस book का टेबल ऑफ कंटेंट बना। और जैसा कि आप भी अभी बात कर रहे थे और मैं आपसे सबसे ज़्यादा प्रभावित हूँ Surender जी, तो इस बात से हूँ कि आपने कभी अपने लिए नहीं सोच के इंडस्ट्री के लिए सोचा हमेशा। और हिंदुस्तान में Network Marketing जिस दिशा में बढ़ रही है और जो रेगुलेशंस, गवर्नमेंट का जो रवैया बदला है, उसमें एक आदमी जिसकी सराहना जितनी की जाए वो कम है, वो आप हैं। मतलब मैं, आपने मुझे इस किताब के लिए शुक्रिया अदा किया, आज मेरे पास ये माध्यम है तो मैं पूरी Direct Selling की तरफ से आपका शुक्रिया अदा करता हूं, आपने जो प्रयास इस इंडस्ट्री के लिए किए।
बहुत बहुत।
और मैं भी एक नॉर्मल मिडिल क्लास फैमिली से था। Network Marketing मेरी लाइफ में कुछ प्लान नहीं था। मैंने एमबीए किया और अपनी जॉब में व्यस्त था। फिर ये Network Marketing बिजनेस आया। तो आज Deepak Bajaj को Deepak Bajaj बनाया अगर किसी इंडस्ट्री ने तो वो है Direct Selling और Network Marketing. और मेरी ये हमेशा से इच्छा थी कि क्यों ना इस इंडस्ट्री ने अगर मुझे नाम दिया तो क्यों ना इस इंडस्ट्री के अंदर हिंदुस्तान के लाखों करोड़ों डिस्ट्रीब्यूटर्स को कुछ वापस दिया जाए ताकि वो भटके ना, उन्हें एक रे ऑफ लाइट, एक, एक सही जानकारी उन्हें तुरंत हैंडी मिल जाए, उनके हाथ में पहुंच जाए। तो आप माने तो प्रेरणा वहां से मिली। और मुझे मेरी नानी सिखाती थी, जैसी नीयत वैसी बरकत। तो एक अच्छी नीयत के साथ इस किताब को लिखा, उसकी वजह से आज ये बेस्ट सेलर है और जो आपने बताया Network Marketing में लाखों लोगों की मदद कर पा रही है।
Okay, that's great sir. Deepak ji, thank you so much.
My pleasure sir, my pleasure.
Deepak Bajaj एक कामयाब शख्सियत बहुत सारे क्षेत्रों में। दोस्तों, आपको हमारा आज का ये पहला एपिसोड कैसा लगा, उसके लिए हमें आपकी राय चाहिए। आप कमेंट बॉक्स में जाके ज़रूर बताइए। इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नीचे जो बेल आइकॉन आपको दिख रहा है उसको जरूर दबाइए ताकि नोटिफिकेशन आपके पास में आती रहे। और इस कार्यक्रम में आप किन लोगों को सुनना चाहते हैं, किन लोगों से रूबरू होना चाहते हैं, उनके नाम आप जरूर लिखिए नीचे कमेंट बॉक्स में जाके। हम प्रयास करेंगे कि वो लोग जिनको आप सुनना चाहते हैं हम आपसे रूबरू करवाएं। बहुत बहुत धन्यवाद।